नमस्कार, धर्मयुद्ध में आपका स्वागत है। आपके साथ मैं हूं गौनिका अरोड़ा। कोलकाता रेप एंड मर्डर केस को लेकर पूरे देश में आक्रोश है। बंगाल में जोरदार विरोध प्रदर्शन हो रहा है। डॉक्टर बिटिया को इंसाफ दिलाने के लिए मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट्स लगातार धरना दे रहे हैं। बंगाल में जूनियर डॉक्टर्स करीब दो हफ्ते से हड़ताल पर हैं। डॉक्टर्स की हड़ताल की वजह से OPD और इमरजेंसी सेवाएं भी प्रभावित हुई हैं। मरीजों को भारी परेशानी हो रही है और इसे लेकर अब ममता सरकार डॉक्टर्स को मनाने की कोशिश में जुट गई है। इस वक्त कोलकाता के स्वास्थ्य भवन में doctor association, medical service centre, West Bengal doctor forum, IMA Bengal branch, protect the doctors संगठन और बंगाल के डॉक्टर्स के सभी प्रतिनिधिमंडल की हेल्थ सेक्रेटरी के साथ मीटिंग चल रही है। इस बैठक में डॉक्टर्स को काम पर वापस लाने की चर्चा चल रही है। सरकार की कोशिश है कि कम से कम इमरजेंसी और OPD सर्विसेज तो शुरू हो जाए और यही वजह है कि अब बंगाल सरकार डॉक्टर्स के साथ बातचीत कर रही है, डॉक्टर्स के साथ ये बैठक की जा रही है। हालांकि इस बैठक पे क्या नतीजा निकलता है, बैठक में और कौन-कौन लोग मौजूद हैं, इस पर बात करने के हमारे साथ इस वक्त हमारे संवाददाता ओंकार सरकार कोलकाता से लाइव जुड़ चुके हैं। ओंकार, सबसे पहले तो इस बैठक को लेकर कितना पॉजिटिव रवैया लग रहा था डॉक्टर्स का जब डॉक्टर्स बैठक पे गए, और कोशिशें तो तमाम की जा रही है, लेकिन क्या लग रहा है कि डॉक्टर्स मानेंगे?
देखिए, ये बैठक कुछ देर पहले ही शुरू हुआ है और स्वास्थ्य सचिव Narayan Swaroop Nigam वो खुद इस बैठक में मौजूद है। तो डॉक्टर की तरफ से तमाम डॉक्टर के जो एसोसिएशन है, जैसे कि West Bengal doctors forum, protect the doctors, IMA Bengal branch, ऐसे तमाम जो डॉक्टर के संगठन है वो संगठन के प्रतिनिधिमंडल अभी स्वास्थ्य भवन में आके पहुंचे हैं और बैठक जो है शुरू हो चुकी है। कैसे जैसे कि देखा जा रहा है कि लगातार दो हफ्तों से आठ हजार से भी ज्यादा जूनियर डॉक्टर हड़ताल पे है, क्योंकि आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में जो जघन्य अपराध घटी उनके उसको लेकर ये सभी जूनियर डॉक्टर प्रोटेक्ट प्रोटेस्ट कर रहे हैं, विरोध दिखा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं OPD सेवा से लेकर इमरजेंसी सेवा सभी सभी सेवाओं में ये जो समस्या शुरू हो चुकी है। तो जो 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 मरीज आ रहे हैं वो मरीज को सरकारी अस्पताल से कहीं लौट के जाना पड़ रहा है। तो ये समस्या का हल निकालने के लिए ही आज ये बैठक बुलाई गई है स्वास्थ्य भवन में और ये बैठक अभी चल रही है। ये बैठक लगातार कितनी देर तक चलती है और इस बैठक से क्या मसला निकल के आता है, क्या जूनियर डॉक्टर लोग अपना हड़ताल वापस ले लेगा, इसी बारे में आज चर्चा हो रही है। तो और कुछ ही समय और बाकी है, उसके बाद ये बैठक खत्म होगी। उसके बाद पता चलेगा कि डॉक्टर जो लोग अभी पहुंचे पहुंचे हैं, जो सीनियर डॉक्टर लोग पहुंच चुके हैं, वो क्या राय देते हैं सरकार को। तो उसी से मालूम चलेगा कि जूनियर डॉक्टर लोग फिर से क्या मूवमेंट में रहेंगे या फिर अपना मूवमेंट विड्रॉ कर लेंगे।
जी।
तो क्योंकि सरकार की तरफ से जो जो मांग जूनियर डॉक्टर की तरफ से की गई थी, सरकार सरकार ने ज्यादातर मांगे उनकी मान ली है। जैसे कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में प्रिंसिपल, सुपरिंटेंडेंट सभी को जो ट्रांसफर, वो ट्रांसफर की भी कर दी गई है। सीबीआई पूरी मामले के जांच कर रही है। आरजीकर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में सुरक्षा देने के लिए सीआईएसएफ भी पहुंच चुकी है। तो जो डॉक्टर का मांग था वो मांग तो धीरे धीरे पूरा हो रहा है, लेकिन डॉक्टर का एक मांग अभी तक पूरा नहीं हुआ है, वो है कि डॉक्टर बिटिया के साथ जो जघन्य अपराध हुआ उनमें क्या सिर्फ संजय राय है या फिर उनके साथ और भी कोई था, तो इसको सा, सामने लाने के लिए बार बार जूनियर डॉक्टर लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं और वो लोग विरोध कर रहे हैं।
लेकिन ओंकार जी, ओंकार, इसके साथ साथ एक और कंसर्न डॉक्टर्स का है सेफ्टी को लेकर कि अस्पताल में सुरक्षा नहीं उनको मिल पा रही है।
तो इसी समस्या का
क्या सुरक्षा को लेकर भी कोई प्रस्ताव दिया जाएगा? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि राज्य सरकारें ध्यान रखें, क्या उसको लेकर भी इस मीटिंग में कोई प्रपोजल सरकार की तरफ से रखा जाएगा?
जी देखिए, जो तमाम संगठन पहुंचे हैं वो सरकारी अस्पताल की है, वो बेसरकारी अस्पताल के भी है, तो वो भी सेफ्टी सिक्योरिटी को लेकर भी आज इस बैठक में बातचीत होगी, क्योंकि इससे पहले भी देखा गया है कई जगह पे डॉक्टर डॉक्टर की पिटाई हो गई है, तो ये कहीं ना कहीं सुरक्षा देने की जो बात है वो बात भी आज इस बैठक में की जाएगी। और इस बैठक से स्वास्थ्य भवन में यानी कि स्वास्थ्य सचिव के Narayan Swaroop Nigam के सामने ये ये बात भी रखी जाएगी कि डॉक्टरों का सुरक्षा और कैसे दिया जा सकता है, क्योंकि आरजीकर मेडिकल कॉलेज और अस्पताल में जैसे कि देखा गया है छात्र लोग अभी से बोलने शुरू कर दिया है कि सीआईएसएफ सालों तक सालों वहां पर आरजीकर मेडिकल कॉलेज अस्पताल में बैठे नहीं रहेंगे, उसके बाद क्या होगा, सिक्योरिटी क्या रहेगी, सुरक्षा क्या होगा, क्योंकि सिर्फ डॉक्टर ही नहीं, यहाँ पर नर्सेज है, पैरामेडिकल स्टाफ है, सबके सुरक्षा देने के लिए सरकार क्या बंदोबस्त करती है, इसको इसको लेकर भी आज डॉक्टर जो तमाम संगठन
बिल्कुल सबकी सुरक्षा, लेकिन ओंकार जी, लेकिन ओंकार एक और चीज है महिला डॉक्टर्स को लेकर, महिला डॉक्टर्स का कंसर्न जी जी महिला डॉक्टर्स का कंसर्न सबसे ज्यादा है, क्योंकि जिस तरीके से हमला हुआ था उसके बाद कोर्ट में भी जो फैक्ट्स रखे गए कि 90% डॉक्टर्स डरे हुए हैं, जो प्रोटेस्ट में शामिल थे वो भी चले गए हैं और महिला डॉक्टर्स सबसे ज्यादा डरी हुई हैं।
जो तमाम संगठन पहुंचे हैं वो आज इसके बारे में भी सरकार से बात करेगी।
क्या महिला डॉक्टर्स का भी कोई रिप्रेजेंटेटिव इस मीटिंग में आए हैं और उनको लेकर क्या ममता सरकार कुछ ऐसा फैसला लेगी कि महिला डॉक्टर्स को किस तरीके से सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए और उनको किस तरीके का आश्वासन दिया जाए कि ऐसा डर उनके मन से निकल जाए?
जी देखिए गौनिका, कुछ दिन पहले ही राज्य सरकार की तरफ से एक रात्रि साथी नाम का एक नया स्कीम निकाला गया है, जिसमें महिला डॉक्टर, नर्स, पैरामेडिकल स्टाफ जितने भी महिला है अस्पताल में काम करते हैं उनके सुरक्षा के लिए एक्स्ट्रा सीसीटीवी बैठाना, महिला वॉलंटियर, सिविक वॉलंटियर रखना या फिर महिला कांस्टेबल रखना, रात के टाइम में जो जो जगह पर खाली रहता है, अंधेरा रहता है, वहां पर सीसीटीवी जल्द से जल्द बैठाया जाए, ये सारी सुरक्षा व्यवस्था के लिए राज्य सरकार की तरफ से एक ऑर्डर पास कर दी गई है और उसी ऑर्डर के हिसाब से अभी काम भी चल रहा है। तो रात में सभी महिला जो डॉक्टर है, जो नर्सेस है, वो सेफली घर पहुंच पाए, इसके लेकर रात्रि साथी नाम का एक स्कीम पश्चिम बंगाल सरकार की तरफ से निकाली गई है। तो उस स्कीम के ऊपर भी आज बातचीत होगा कि महिला सुरक्षा सबसे पहले दी जाए, अस्पताल में ही नहीं बल्कि रास्ते में भी। तो ये रात्रि साथी का प्रकल्प जो जो स्कीम है, ये स्कीम राज्य सरकार की तरफ से दी गई है। तो उस स्कीम के बारे में भी राज्य सरकार की तरफ से आज Narayan Swaroop Nigam वो जितने भी संगठन पहुंचे उनसे बातचीत करेंगे और उसके बाद ये फैसला होगा, क्योंकि कुछ देर पहले ही मीटिंग शुरू हुई है और कुछ कुछ और समय लगेगा मीटिंग खत्म होने के, उसके बाद ये पता चल पाएगा कि जूनियर डॉक्टर लोग से सीनियर डॉक्टर लोग क्या बातचीत करते हैं और क्या ये हड़ताल जो 2 हफ्ते से चल रही है।
जी बिल्कुल, भरोसा तो दिलाया जाएगा, आश्वासन दिया जाएगा, लेकिन वो आश्वासन क्या डॉक्टर्स मानेंगे या फिर ये बैठकों का सिलसिला अभी जारी रहेगा, हड़ताल कब खत्म होगी, तमाम सवाल बने हुए हैं और बैठक के बाद जाहिर तौर पर कुछ क्लैरिटी मिलेगी। ओंकार, आप बने रहिए हमारे साथ। वहीं कोलकाता रेप एंड मर्डर केस से जुड़ी इस वक्त एक और बड़ी खबर आ रही है। मुख्य आरोपी संजय रॉय का आज पॉलीग्राफी टेस्ट नहीं हो पाया है। संजय रॉय का पॉलीग्राफ टेस्ट अब कल किया जाएगा। तकनीकी व्यवस्थाओं और जेल प्रशासन की व्यवस्था की वजह से संजय रॉय का पॉलीग्राफी टेस्ट आज नहीं हो पाया। कल जेल में सीबीआई संजय रॉय का पॉलीग्राफ टेस्ट करेगी। और इस वक्त संदीप घोष, एक सिविक वॉलंटियर और चार ट्रेनी डॉक्टर्स जिन्होंने उस वक्त पीड़ित लड़की के साथ, पीड़ित डॉक्टर के साथ डिनर किया था, उनका पॉलीग्राफी टेस्ट सीबीआई कर रही है। अभय पराशर इस वक्त खबर पर हमारे साथ लाइव जुड़ चुके हैं। अभय, जिस तरीके से बार बार कहा जा रहा था संजय रॉय ये पूरे सवालों के घेरे में है, मुख्य आरोपी है, लेकिन इसका ही पॉलीग्राफी टेस्ट आज नहीं हो पाया। कई दिनों से परमिशन कोर्ट से मांगी जा रही थी। क्या सिर्फ ये जेल व्यवस्था, जेल में व्यवस्था नहीं हो पाई या कुछ तकनीकी रीजन है, कुछ और भी वजह हो सकती है? जेल में क्या ऐसी व्यवस्था है जिसकी वजह से पॉलीग्राफी टेस्ट नहीं हो पाया?
देखिए बिल्कुल गौनिका, जो सीबीआई के सूत्र हैं उनका ये कहना है कि आज तकरीबन पौने बारह बजे के आसपास सीबीआई की टीम कलकत्ता की जेल में पहुंची थी, जहां पर मुख्य आरोपी संजय राय को रखा गया है। वहां पर पॉलीग्राफी टेस्ट की जो प्रक्रिया थी वो भी शुरू होनी थी। जेल प्रशासन को इस बारे में जानकारी दे दी गई थी कि आज वहां पर सीबीआई की टीम पहुंचकर पॉलीग्राफी टेस्ट करेगी, क्योंकि जेल से बाहर ले जाना बार बार संजय रॉय को सेफ नहीं है, जिस तरीके से लोगों के सेंटिमेंट्स हैं। इसी वजह से संदीप घोष और बाकी के जितने किरदार हैं उनका सीबीआई दफ्तर में पॉलीग्राफी टेस्ट अभी भी चल रहा है। लेकिन जेल एडमिनिस्ट्रेशन से जिस तरीके की व्यवस्थाओं की मांग की गई थी उससे सीबीआई के ऑफिसर्स, साथ ही सीएफएसएल के जो डॉक्टर्स हैं वो सेटिस्फाई नहीं थे, क्योंकि ये मुख्य आरोपी है और मुख्य आरोपी ने बहुत सारी बातें जो है सीबीआई और कलकत्ता पुलिस के सामने एक्सेप्ट भी की थी। इसी वजह से जो संजय रॉय है इसका पॉलीग्राफी टेस्ट करना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके लिए एक आइसोलेटिव एक कमरा चाहिए, आइसोलेशन एक जगह चाहिए जेल के अंदर, जहां पर सीएफएसएल की टीम जो है वो पॉलीग्राफी टेस्ट के लिए अपनी मशीनों का सेटअप कर सके। लेकिन जो व्यवस्थाएं मांगी गई थी जेल एडमिनिस्ट्रेशन जो है उनकी मांगों को पूरा कर रहा है, लेकिन फिलहाल आज वो मांगे पूरी नहीं हो पाई। इसी वजह से सीबीआई सोर्सेज का ये कहना है कि टीम पहुंची जरूर थी, पॉलीग्राफी टेस्ट करने की तैयारी भी वहां पर शुरू कर ली गई थी, लेकिन वहां पर आज सीबीआई अपना सेटअप पूरी तरीके से नहीं लगा पाई और यही वजह है कि अब संजय रॉय का टेस्ट जो है इसी जेल में कल सीबीआई की टीम करेगी।
जी जी अब बिल्कुल वो कल किया जाएगा, लेकिन सवाल यही है कि जब पहले से जानकारी दी गई तो क्यों व्यवस्थाएं नहीं की गई, कि जानबूझकर टालने की कोशिश की गई?
जेल प्रशासन।
ये तमाम सवाल खड़े होते हैं क्योंकि आज पॉलीग्राफी टेस्ट नहीं हो पाया। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया ओंकार और अभय।
वहीं महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए सीट शेयरिंग पर महाविकास अघाड़ी के नेताओं की पहली मीटिंग खत्म हो गई है। इस मीटिंग में शिवसेना यूबीटी की तरफ से संजय राउत और अनिल देसाई, कांग्रेस की तरफ से वर्षा गायकवाड़, भाई जगताप और असलम शेख, जबकि एनसीपी शरद पवार गुट की तरफ से जितेंद्र आव्हाड शामिल हैं। डेढ़ घंटे तक चली इस मीटिंग में वैसे तो पूरे राज्य की यानी कि 288 सीटों पर बात हुई, लेकिन मुख्य फोकस मुंबई की 36 सीटों पर रहा। सूत्रों के मुताबिक उद्धव की शिवसेना करीबन 20 से 22 सीट, कांग्रेस 15 से 18 सीटें और शरद पवार की एनसीपी 4 से 5 सीटें लड़ना चाहती है। और इसी खबर पर सचिन चौधरी हमारे साथ मुंबई से लाइव जुड़ चुके हैं। सचिन, लगातार जो बैठकों का सिलसिला चल रहा है, क्या ये सीटें जो लगभग सूत्रों से खबर सामने आ रही है, क्या लगभग फाइनल होती दिख रहे हैं या अभी भी सीट शेयरिंग में कुछ गड़बड़ चल रही है, कुछ आपस में बातचीत चल रही है, ज्यादा सीटें कोई पार्टी तो नहीं मांग रही, कुछ ऐसा कंफ्यूजन तो नहीं चल रहा है?
जी बिल्कुल गोनिका, ये तीसरी बैठक हुई। इसके पहले ट्राइडेंट होटल में बैठक हुई थी। दूसरी बैठक जो हुई वो बदलापुर का मामला सामने आया तो उस पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई थी, लेकिन आज तीसरी बैठक हुई। इस बैठक में मुख्य तौर पर मुंबई की जो 36 सीटें हैं उस पर ज़्यादा फोकस रखा गया था, क्योंकि मुंबई और विदर्भ की बासठ सीटें और मुंबई की 36 सीटें कुल मिलाकर करीबन 100 के पास सीटें होती है और ये सीटों पर जो कब्जा पाता है वो बहुमत के पास पहुंच जाता है। इसलिए मुंबई की 36 सीटें काफ़ी अहम है। और इस ये आज जो चर्चा हुई डेढ़ घंटे में, उस चर्चा में कांग्रेस और उद्धव ठाकरे की शिवसेना में जो हमें अंदरूनी जानकारी मिल रही है सूत्रों से कि उसमें कहीं ना कहीं मतभेद जरूर सामने आए, क्योंकि कांग्रेस चाहती कि भले पिछले 2019 के चुनाव में वो महज चार सीटें जीती थी, 36 में से 28 सीटें कांग्रेस ने लड़ी थी, लेकिन अब कांग्रेस चाहती कि वो 15 से 18 सीटें लड़े। कांग्रेस चाहती कि उनके हिस्से में तीन अगर लोकसभा कॉन्स्टिट्यूंसी पकड़ी जाए तो हर कॉन्स्टिट्यूंसी में लोकसभा के छह विधानसभा चुनाव क्षेत्र आते हैं, इस लिहाज से उनका 18 पर दावा बनता है।
जी
वही उद्धव ठाकरे कह रहे हैं कि वो भले पिछले चुनाव में 14 सीटें जीते हो, लेकिन उद्धव ठाकरे का मजबूत पकड़ है उनकी पार्टी की, अभी भी भले ही उनके छह विधायक जो है वो, वो एकनाथ शिंदे के साथ है।
बिल्कुल सचिन, बातचीत चल ही रही है, लगातार बैठकों का सिलसिला चल रहा है, लेकिन क्या सीट शेयरिंग पर कोई सहमति बन पाएगी या नहीं, ये देखना होगा।
पिछली बार।
बहुत बहुत शुक्रिया सचिन पूरी जानकारी के लिए।